जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है बिजली पानी का संकट पैदा होता जा रहा है सिर्चा के बेगू रोड वार्ड नंबर 12 के लोगों ने पानी की हो रही किलत से परिशान होकर प्रदोशन किया और अधिकारियों को लिखित में शिकायत भी दी है लोगों की शिकायत की कई दिनों से उनके घरों में पानी नहीं आ रहा है जिसको लेकर परिशान भी है वार्ड नंबर 12 के लोग केंटर से पानी मंगवा रहे हैं लेकिन अभी भी जो ज़रूरत है वो पूरी नहीं हो पारी और ऐसे में आकरोश जो है जंता में वो साफ तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि कई बार अवगत करा दिया गया है लेकिन उसके बाद भी परसाशन ने इस पूरे मामले को लेकर अभी तक कोई भी तुनवाई नहीं की कोई भी ध्यान नहीं दिया है अधिकारियों का इस तरफ कोई भी ध्यान नहीं जा रहा है जिसकी वज़ा से बाद बासी जो है वो काफी ज़्यादा नाराज भी नजर आ रहे देखनी की लगतार जिस तरीके से गर्मी में तापमान में बढ़ोती देखने को मिल रही है और साफ तोर पर पानी की किलत के वज़े से जनता का हाल जो है वो बेहाल हो चुका है तो आपको बितादे कि लगतार पानी की किलत बरकरार है वाड़lor 12 के लोगों को पानी की समस्याय हो रही है जिस तरीके से लगतार अब गर्मी जब है बढ़ती जा रही है और ऐसे में किलत की वज़ा से पानी की लोगों में भी आफRोश है कई ज़़ा अभशे को पर किसी का भी ध्यान नहीं गया है और आपको ये भी बता दी कि लोग जो है पानी यहाँ पर खरीदने को मजबूर है लेकिन प्यास नहीं बूज रही है और